आज हम लखनवी अंदाज को बड़े ही अनोखे अंदाज से समझने वाले हैं कई बच्चे कहते हैं कि सर लाइन बाई लाइन एक्स्प्लेनेशन करो कई बच्चे कहते हैं कि सर एनिमेशन से पढ़ाओ आज हम इस पार्ट को दोनों तरीकों से एक साथ समझने वाले हैं तो बच्चों अंतक जुड़े रहिएगा बहुत मज़ा आने वाला है और इसी पार्ट के question answer के बारे में भी हम बात करेंगे तो हमारे साथ अंतक बने रहिएगा तो आईए शुरू करते हैं नमस्ते, मेरा नाम आशीश है इस पार्ट को बहतर तरीके से दिखने के लिए समझने के लिए इसका color change करना पड़ेगा तो ओम, क्लीम, शामो, शाशा, फूक मारो अपनी स्क्रीन पर देखो, color change हो गया अब बात करते हैं कि इस पार्ट में बता क्या रखा है अच्छा ये तो बता दे ना कि फूक मारी थी या नहीं मारी थी इस पार्ट के लिखक है यश्पाल यश्पाल जी ने दो चीज़ों के बारे में इस पूरे पार्ट में बताया है पहली पहली चीज तो ये कि क्या कोई कहानी बिना घटना के बिना विचारों के बिना पात्रों के लिखी जा सकती है क्या कोई ऐसी कहानी बन सकती है जिनमें इन तीन चीज़ों का प्रयोग ना हो कौन सी तीन चीज़े है विचार घटना या पात्र वैसे इसका जवाब है नहीं ऐसी कोई भी कहानी नहीं बन सकती लेकिन लेखक साबित करता है कि बिना विचार घटना और पात्र के भी कहानी लिखी जा सकती है वो लेखक अब साबित करेगा इस पार्थ में लेकिन दूसरी बदलते बीते बीते अब राजा मारा जाओंगा तो जमाना रहा नहीं लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने आपको नवाब मानते हैं लखनों के बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने आपको नवाब मानते हैं बेशक इतने अमीर भी नहीं है लेकिन अमीर होने का दिखावा करते हैं ऐसी ही कोई घटना ऐसी ही कोई बात लेखक के साथ हो गई लेखक एक बार ट्रेन में जा रहा था ट्रेन में कोई उसके साथ घटना घटती है उसके बारे में ही अब इस पूरे पार्ट में जिकर है बहुत ज़्यादा बड़ा पार्ट है नहीं शुरू करते हैं मुफसिल की पैसेंजर ट्रेन चल पढ़ने की उतावली में फुकार रही थी अब ये मुफसिल क्या है? मुफसिल एक जगय का नाम है एक सेंटर जहां पर ज़्यादा भीड़ाड होती है वहाँ उसको मुफसिल कहते हैं तो वहाँ के ट्रेन जाने के लिए तयार थी उतावली हो रही थी आराम से सेकिंड क्लास में जाने के लिए दाम अधिक लगते हैं सेकिंड क्लास का अगर टिकट लिया है ताकि भीड भाड उसे देखने को ना मिले वो अकेला सफर तै करना चाता था और second class में mostly लोग ticket लेते नहीं है क्यों नहीं लेते क्योंकि उसका ticket महंगा होता है बहुत कम लोग लेते हैं या नय के बराबर ही होते हैं तो इसलिए वो अकेला सफर तै करना चाता था भीड से बचकर एकांत में नई कहानी के संबन्ध में सोच सकने क्योंकि उसको नई कहानी के संबन्ध में सोच ना था और खिड्की से प्राकर्टिक दृष्य देख सकने के लिए ticket second class का है ले लिया मतलब ये दो चीजों के कारण एक तो नई कहानी के समद में सोचना था और प्राक्रतिक द्रिश्य उसे देखने थे इस वजे से गारी चूट रही थी सेकंड क्लास के एक छोटे डिब्बे को खाली समझ कर जरा दोड कर उसमें चड़ गए अनुमान के प्रतिकूल डिब्बा निर्जन नहीं था अनुमान का प्रतिकूल अनुमान जो था उसका उल्टा ही हुआ उल्टा क्या हुआ कि डिब्बा निर्जन नहीं था निर्जन का मतलब होता है एक आंत एक आंत नहीं था वहाँ पर एक आदमी मिल गया एक आदमी बैठा हुआ था एक बर्थ पर कौन बैठा हुआ था वही बताया गया आगे एक बर्थ पर बर्थ मतलब सीट एक सीट पर लखनव की नवाबी नसल के एक सफेद पोष्ट सजन बहुत सुविधा से पालती मारे बैठे थे मतलब नवाबी नसल के एक सफेध पोस्ट सर्जन, वाभी नसल का मतलब लखनाव का ही कोई एक आदमी, ऐसे सर्जन सुईधा से पालती मारे बैठे थे, अराम से बैठे हुए थे अब आगे लेखक क्या बता रहा है वो पहले आप सुन लो, नहीं तो थोड़ा कम समझ में आएगा हुआ ये कि जब लेखक वहाँ पहुचा तो एक लखनाव का एक आदमी आगतिपादी मारे वे बैठा हुआ था, उसके सामने खीरे रखे हुए थे दो, खीरे किसको इंडिकेट करें, खीरे का मतलब सस्ती सी चीज सस्ती सी चीज उसके सामने रखी हुई थी अब उसने खरीदे खाने के लिए थे, लेकिन जब लेखक वहाँ आ जाता है तो उसके चहरे पर असंतोष आ जाता है असंतोष मतलब थोड़ा सा घबरास आ जाता है कि अब उसके सामने वो ऐसी सस्ती सी चीज कैसे खाए क्योंकि वो तो अपने आप में नवाब बनते हैं, रहीस बनते हैं, अमीर बनते हैं तो अमीर लोग ऐसी सस्ती सी चीज कैसे खाएं इसलिए इसी जिजग में वो बेचारा इधर उधर देखने लगता है तो ऐसा ही कुछ हम पढ़ने जा रहे हैं, देखिएगा सामने दो ताजे चिकने खीरे तोलिये पर रखे थे डिब्बे में हमारे सहसा, सहसा यानि अचानक अचानक कुछ जाने से सजजन की आखों में यहां सजजन ये नवाब साहाब हैं, यानि कि वो जो लखनव काई आदमी था तो उसकी बात उलिए सजजन सजजन की आखों में एकांत चिंतन में वो एकांत चिंतन में था, लेकिन विग्न पैदा हो गया विग्न मतलब बाधा आ गई, बाधा का असंतोष दिखाई दिया मतलब जब भी वो लेखक वहाँ पहुँचा तो वैसे ही उसकी चेहरे पर असंतोष दिखाई देने लगा वो एकांत चिंतन में था, लेकिन वो बाधा पहुँच गई उसके पहुचने पर, किसके पहुचने पर? लेखक के पहुचने पर सोचा, हो सकता है, यह भी कहानी के लिए सूज की चिंता में हो, लेखक को लगा यह भी मेरे जैसा ही है कि कहानी सोच रहा होगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, या ऐसा भी सोचने लगा लेखक की शायद हो सकता है कि खीरे जैसी आप अदार्थ वस्तू का शोक करते, देखे जाने के संकोच में हो नवाब सहाब ने संगती के लिए उत्साह नहीं दिखाया, मतलब excited नहीं हूँ अनवाब सहाब बात करने के लिए, उससे मिलने के लिए, उसने अपनी नजरे घुमा ली थी हमने भी उसके सामने, हमने किसने? लेखक ने लेखक ने भी उसके सामने की बर्थ पर बैठ कर बर्थ का मतलब अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था, देखते कितने बच्चों को यादे कमेंट करना पर बैठ कर आतम सम्मान में आखे चुडा ली, आतम सम्मान मतलब सेल्फ रिस्पेक्ट अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को देखते हुए उसमें भी आँखे घुमा ली लेखक ने आगे देखिए, आगे क्या होता है? ठाली बैठे कल्पना करते रहने की पुरानी आदत है लेखक कैता है कि मेरी तो बहुत पुरानी आदत है कि मैं जब भी ठाली बैठता हूँ, ठाली मतलब खाली खाली बैठता हूँ तो कल्पना करने लग जाता हूँ, कल्पना क्यों करता है लेखक? क्योंकि वो लेखक है और उसको तो नहीं-नहीं कहानिया लिखनी होती है तो वो ऐसा करता ही रहता है लिख क्या कलपनाय करता है? सुचता है कि शायद नवाव सहाब ने भी second class का ticket इसलिए खरीदा होगा क्योंकि वो अकेला सफर तै करना चाता होगा और खीरे भी खरीद लियोंगे ताकि वो अकेले खा सके क्योंकि अगर वो सब को दिखा कर खाएगा तो इससे उसकी गरीबी जलकेगी यानि अमीर जो बनते हैं वो उसका भेद खुल जाएगा तो ऐसा इसलिए उन्होंने किया होगा second class का ticket इसलिए लिया होगा लेकिन अब वो मेरे सामने खीरा खाने के लिए संकोच कर रहा होगा या थोड़ी सी जिजग महसूस हो रही होगी ऐसी कल उपनाए करने लगा लेकर तो हुआ भी ऐसा ही कुछ देखो नवाब साहब की असविधा और संकोच के कारण का अनुमान करने लगे संभू है नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यातरा कर सकने के अनुमान में कि फायत के विचार से सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया हो कि फायत का मतलब फायदा देखकर फायदा देखते हुए सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया हो पर अब गवारा ने हो गवारा मतलब उचित उचित ना हो कि शहर का कोई सफेद पोश उन्हें मंझले दर्जे में सफर करता देखे मतलब सफेद पोश कौन है यहाँ पर लेखक अपनी बात कर रहा है इस बार लेखक अपनी बात कर रहा है कि शहर का शहर का कोई सफेद पोश यानि उन्हें मंजले दर्जे में सफर करता देखे ये उसे उचितना लगा हो अब ये मंजला दर्जा क्या है? मंजला दर्जा का मतलब होता है मीडियम क्लास मीडियम क्लास कौन सी? सेकिंड क्लास का टिकट लिया है न उसने तो second से उपर होता है, first नीचे होता है, third तो वो medium हो गया, medium को ही मंजला कहते हैं, तो मंजले दर्जे में सफर करता देखे, यह उसे उचितना लगा हो, किसे नवाब साहब को, अकेले सफर का वक्त काटने के लिए ही खरीदे, सोरी, खीरे खरीदे होंगे, और अब किसी सफेद पोश्के साहबने हीरा कैसे खाएं, शायद इनके मन में यही चल रहा होगा, ऐसा अनुमान लगाने लगे लेखा खुद, हम कनखियों से, कनखियों का मतलब तिर्ची नजर से, तिर्ची नजर से नवाब साहब की ओर देख रहे थे, कि वो क्या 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 कर रहे हैं, नवा नवाब साहब ने सहसा, सहसा यानि अचानक से हमें संभोधन किया, यानि पुकार लिया, कहा, आदा बर्ज, जनाब, खीरे का शोक फरमाएंगे, मतलब खीरा खाएंगे क्या, ऐसा उन्होंने कहा, नवाब साहब का सहसा भाव परिवर्तन, अच्छा नहीं लगा, सहसा लिया, यानि समझ गए लेखक, लेखक ने क्या समझा, वो अब इस दो पंक्तियों में बता रखा है, वो लेकिन पहले आप सुन लीजिए, अदरवाइस समझ में नहीं आएगा, लेखक कहता है कि मैं समझ गया था, कि ये भी मुझे मामली लोगों की लोगों में शामिल करन चाता है, मामली लोग मतलब गरीब लोग, आम इंसान, लेकिन ये खुद तो अमीर बनते हैं, और अमीर का दिखावा करते करते, आज ये पकड़े गए हैं, कि ये भी एक आम इंसान है, खीरे जैसी छोटी वस्तु खाने वाले हैं, तो उन्होंने क्या किया, वो भी लेखक को मिला लेना चाता है, इनी कैटिगरी में, इसी मामली लोगों की कैटिगरी में, तो लेखक अगर खीरा खा लेता है, तो लेखक भी वैसा ही बनी जाएगा, यानि लेखक भी आम इंसान हो गया, तो जो नवाब साहब हैं, और लेखक हैं, दोनों जब एक ही कैटिगरी के ह जाएंगे तो नवाब साब को इतनी दिक्कत नहीं होगी इसी लिए वो उसको पुकारता है और कहता है या संबोधन करता है कि आप भी खीरा खा लिजिए क्योंकि अगर खीरा खा लेता है तो वो भी उसी केटिक्रिका हो जाएगा तो ऐसा वो लिखता है लेखर भाब लिया आप शराफत का गुमान बनाई रखने के लिए गुमान यानि एंकार शराफत का एंकार बनाई रखने के लिए हमें भी मामली लोगों की हरकत में लथेड लेना चाहते हो और लथेड ना मतलब होता है मिला लेना तो आप भी मामली कि हरकत में मिला लेना चाहते हो मुझे भी जवाब दिया लेकर ने जवाब दिया क्या कहा कि शुक्रिया क्पला शोक फ्रमाएं कि उसका सिर काटा गोद कर झाल लिया उसके पहले पीसी किए उसके बार नमख मिरच छिड़का उसके बाद इसको बड़े सुन्दर तरीके से सजाया गया और उसके बाद लेखक से फिर पुछा क्या पुछा कि बड़ा ही बड़िया तरीके का खीरा है बालम खीरा है बालम एक खीरे का प्रकार होता है तो आप शोक फरमाए मतलब एक बार और पूछ लिया लेखक से लेखक ने कहा कि नहीं मेरा पेट थोड़ा खराब है वैसे पहले भी वो मना कर चुके हैं तो अब अगर हां करते तो उनकी भी आतमसमान को ठेस पहुंचती तो इसलिए उन्होंने मना ही कर दिया उसके बाद क्या हुआ वही हैरानी भरा था वो अभी हम पढ़ेंगे लेकिन पहले जितना समझा है वो पढ़ लेते हैं नवाव साहाब ने फिर एक पल खिड़की के बाहर देकर गोर किया और द्रिड निश्चे से खीरों के नीचे रखा तो लिया जाड़ कर सामने बिछा लिया सीट के नीचे से लोटा उठाकर दोनों खिरों को खिड़की से बाहर धो लिया क्योंकि अगर ट्रेन में धोते तो पानी अंदर आता इसलिए खिड़की के बाहर धोया और तोलिये से पोच लिया तोलिये से अच्छी तरीके से पोच लिया उन खिरों को जेब से चाकू निकाला, उनके पास चाकू भी था, दोनों खीरों के सिर काटे, जैसा एक आप करते होंगे, आपके पेरेंट से अपने देखा होगा, सिर काटे और उन्हें गोद कर जाग निकाला, जिस तरह से आप देख रहे हैं, फिर खीरों को बहुत एतिहात से, मतलब ब पर सजा दिया और उन दुकडों को, जैसे आप प्लेट में सजाते होंगे, कभी, लखनौ स्टेशन पर खीरा बेचने वाले, खीरे का इस्तमाल का तरीका जानते हैं, क्या करते हैं, वो जब भी खीरा को देते हैं, किसी ग्राहक को, साथ में पुडिया भी देते हैं, उस प किसी हुई लाल मिर्च की पुडिया भी हाजिर कर देते हैं, उनके साथ ही देते हैं, नवाब साभ ने बहुत करीने से, यानि तरीके से, हीरे की फांपो को, यानि टुकडों को, टुकडों पर जीरा मिला नमक, और लाल मिर्च की सुर्की बुरग दी, सुर्की क्या होता है यह चुटकी, जैसे हम नमक छिड़कते हैं किसी पर भी, वैसे ही, उनकी प्रतेक भाव भंगिमा, यानि हाव भाव, भाव भंगिमा मतलब एक्स्प्रेशन, उनकी प्रतेक एक्स्प्रेशन से, यानि हाव भाव से, और जबडों के स्फरून से, स्पष्ट था, जब भी खान दिए पम्ट परना सोच रहे हैं लोगों की नजरों से बच सकने के ख्याल में अब अपनी असलियत पर उत्राएं हैं, असलियत उनकी यही है ना, कि वो भी आम आदमी है, कोई राजा माराजा नहीं है, नवाफ साहब ने फिर एक बार हमारी ओर देख लिया, वल्ला, शोक कीजिए, लगनों का बालम कीरा है, बालम कीरा मतलब एक परकार होता है जिसके 20 सोड़े बड़े होते हैं, यह भी एक खिरे का परकार है, तो लगनों का बालम कीरा है, शोक कीजिए, यानि खा लीजिए, अब आगे लिखक लिखता है, कि मन तो कर रहा था मेरा, क्योंकि नमक छिडखने से, उन खिरों पर पानी आ गया था, वो खिरों की पानी को नमक मेरा छिडख दिये जाने से, ताजे खीरे की पनियाती फाके देखकर, पानी मुह में जरूर आ रहा था, लेकिन इंकार कर चुके थे, आतम सम्मान निभाना ही उचित समझा, उत्तर क्या दिया, उत्तर दिया, शुक्रिया, इस वक्त तलब महसूस नहीं हो रही, तलब ज्यादा मज़ेदार था, लेखक क्या कहता है, लेखक कहता है कि नवाब सहाब ने अब उन खीरो की फाको को उठाया, मतलब एक पीस को उठाया, एक टुकडे को उठाया, नाक के पास ले गए, सुंगा, और ऐसे महसूस किया, जैसे वो खा रहे हूँ, लेकिन एक्चल में उसके बाद क्या हुआ, वो हम पढ़ेंगे, लेकिन एक बार जितना पढ़ाया है, जितना समझाया है, पहले वो पढ़ लेते हैं, नवाब सहब ने संतुष्टी भरी आखों से, नमक मिरच के संयोग से, चमकती खीरों की फाकों की और देखा, यानि उन खीरों की फाक जो तो चमकती हुई खीरे की फाकों की और देखा, खीरकी के बाहर देकर दिर्ग नीश्वास लिया, खीरकी के बाहर भी देखा, और दिर्ग नीश्वास लेना, यानि लंबा सांस लेना, दिर्ग नीश्वास का मतलब लंबा सांस लिया, खीरे की एक फाक उठा कर, एक जब भी पानी गले से उतरता है तो हमें दिखता है बाहर वालों को, है ना, तो वैसा ही लेखा को भी दिख रहा था, तब नवाब साहब ने फाक को खिडकी से बाहर छोड़ दिया, यानि फैक दिया, बच्चो कोई भी बात आपको समझ में नहीं आ रही हो, तो बे जीचा को कर कमेंट बोक्स में पूछ लेना आपको जवाब मिल जाएगा, नवाब साहब खिड़े की फाको को नाक के पास ले जाकर, वासना से, यानि पूरी चंचलता के साथ जैसे कुछ टेस्ट कर रहे हूं, ऐसा कुछ महसूस करने लगे, तो वासना से रसासवादन कर, यानि टे वे ऐसी आखों से उन्होने उनकी ओड़े खा किंकी और देख लिया, लेखक की ओड़, मनो कह रहे हूं, यह है है खानदानी रईसों का तरिका है, मतलब खानदानी जो रईस होते हैं न, वो ऐसे ही चीज़े, खाते नहीं है, सिरफ सुंग सुंग कर फैक देते हैं, इस तर ठकान हो गई, ऐसा वो महसूस करवाना चाते थे तो वो ठक कर लेट गए हमें तसलीम में सिर्खम कर लेना पड़ा लिखक कहता है कि हमें तसलीम में तसलीम मतलब आत्म सम्मान में सेल्फ रिस्पेक्ट में और खम का मतलब होता है जुका लेना जुका लिया, हमें तसलीव में आतमसंबान में सिर जुका लेना पड़ा, क्यों? क्योंकि वो सोच रहे लगे कि यह है खांदानी तहजीब, तहजीब माने संस्कृती, कल्चर, यह खांदानी रईसों का तहजीब है, यह कल्चर है, यह नफासत है, नफासत का मतलब शिष्ट पेट की त्रिप्ती भी हो सकती है, मतलब यह तरीका अच्छा था, सूंग कर फैक दिया, लेकिन क्या पेट भी भर सकता है, इस तरीके से, अभी वो सोच ही रहे थे, कि इतने में नवाब साहब जो लेटे हुए थे, वो खड़े हो गए, खड़े हुए और उन्होंने एक ड बिना पात्रों के घटना के विचारों के कोई भी कहानी क्यों नहीं बन सकती, बन सकती है, ऐसा कुछ लेखक बताना चाहता है, लेकिन एक दो बाते और भी थी, वो भी अब हम बताएंगे, लेकिन एक बार पढ़ लेते हैं, जितना समझाया, हम गोर कर रहे थे, कि खीरा इ चोटा, नफीज का मतलब होता है, बढ़िया, और एब्स्ट्रेक्ट का मतलब होता है, कालपनिक, सिर्फ कलपना मातर में, तो कालपनिक तरीका जुरूर कहा जा सकता है, उसको ऐसे तरीके को सुक्षम, बढ़िया और कालपनिक तरीका जुरूर कहा जा सकता है, परंतु क्य ऐसे तरीके से उधर की त्रिप्ती हो सकती है क्या उधर यानि पेट पेट की त्रिप्ती यानि पेट भर सकता है क्या लेखक ऐसा सोची रहा था इतने में हुआ क्या नवाब साहब की और से भरे पेट के उचे ड़कार का शब्द सुनाई दिया और नवाब साहब ने हमारी और देखकर कह दिया उन्होंने एक बात भी कही जिससे लिखक और भी ज़्यादा हैरान हो गया क्या कहा खीरा लजीज होता है यानि बहुत स्वाधिश्ट होता है लेकिन होता है सकील यानि जो आसानी से पच्टा नहीं है जो आसानी से ने पचे उसको सकील कहते है तो लजीज तो होता है स्वाधिश्ट होता है लेकिन आपच होता है यानि आसानी से वो पस्ता नहीं है नामुराद मेदे पर बोज डाल देता है नामुराद का मतलब होता है बैरी या दुश्मन ये दुश्मन, मेदे मतलब अभी बताया था पेट, तो ये दुश्मन पेट पर बोज डाल देता है, अब ये दुश्मन कोन है, ये खीरे को कहा है, ये जो दुश्मन है न, ये खीरा हमारा, तो ये हमारे पेट को नुकसान पोचाता है, या ये बोज डाल देता है, है भी कर कचलुना देता है आके देख के Jian Chakshu खुल गये preciso मतलब उन्हें समझ में आ ङया लिखक को क्या समझ्म Knowledge कि यह है कि यह है नई कहानी के लेकर यह है A Elliott जो नई कहानी लिख सकते हैं वह नई कहानी कोन सी कि जो तो बिना पात्रों के कहानी, विचारों के और घटनाओं के, अगर ऐसी कहानी लिखनी पड़े, तो ऐसे लेखक, नवाब साब जैसे लेखक लिख सकते हैं, क्योंकि जब ये बिना खाए, पेट भर सकते हैं, तो ये बिना पात्रों के कहानी क्यों नहीं लिख सकते, ऐसा कर आ सकता है, तो बिना विचार, घटना और पातरों के लेखक की छिफ इच्छा मातर से नई कहानी क्यों नहीं बन सकती, तो बच्चो अब आपके मन में ये चल रहा होगा, कि क्या ऐसी कहानी लिखना संभव है, जिसमें विचार, घटना और पातर ने हो, क्योंकि लेखक तो ऐसा कह रहा है, तो क्या संभव है, तो बच्चो इसका आंसर आपको अपने प्रशनों में मिलेगा, जब आप इस पार्ट के प्रशन पढ़ोगे, क्योंकि इसी पार्ट के जो प्रशन आपको मिलेंगे आप, वो exercise के question, most important question, और MCQ type questions, इसका link आपको सबसे उपर description box में मिल जाएगा, वहाँ पर आप पढ़िएगा, आपकी बहुत ज़्यादा knowledge इस पार्ट से रिलेटेड बढ़ेगी, और इसके साथ ही आपको आपकी class से रिलेटेड फ्री crash course चाहिए, तो उसका link भी आपको description box में उपर ही मिल जाएगा, जो की बिल्कुल free है, जिसमें आपको A to Z syllabus देखने को मिलेगा, और अगर आपको मुझसे बातचित करनी है, तो सभी social media की link description box में है, आज आज ये बातचित करते हैं, अब इतनी देर तक रुके यो तो आपको एक छोटी सी trick और बताता हूँ, कि आपको इस channel से related, जो भी part, कवीता या व्याकरों का कोई भी topic आप समझना चाहते हैं, तो उस topic का name लिखें और साथ हिंदी अध्यापक भी लिख दें, ये दोनों चीजे एक साथ लिख कर यूटीब पर अगर आप सर्च करोगे, तो आप पाएंगे कि आपको वो वीडियो सबसे उपर मिल जाएगी जो आप चाहते हैं, ये कि नहीं आता, तो एक बाद ट्राइ करके देखिए, चलिए, शुक्रिया, धन्यवाद,